यह हमारे गाओं का देशी मटन है देखिए मैं आज स्पेशल कुकर में देशी मटन बनाया था हम अभी चाओल के साथ खाएंगे देखिए मैं अभी सब कर रहा हूं चाओल के साथ खाने के लिए यह 700 ग्राम का मॉटन था पहले हम कड़ाई से बना कर फिर मैं पेशर कुकर में सीट्टी लगा दिया है एक ही सीट्टी लगा था दिखिए यह हमारे गाओं का चाओल है यह साथ में सालाठे ओनियन टमाट्रो और हरामीची और लेंबो देखिए हमारा मटन कितना मस्त दिख रहा है और उसका भी टेस्ट भी मस्त आ रहा है अभी हम खाऊंगी टेस्ट भी करूंगी देखिए हम चाओल के साथ खाते हैं देखिए मटन भी वैल अच्छा है एक ही सीटी में लगा था अब थोड़ा सा गरम है इसलिए मैं लेट में खाऊंगी देखिए मस्त बाल हो गया है मस्त है आप ऐसे है घर में चाओल के साथ मॉटन करी बना के खाए और उसके साथ भी सालट खाए आपको मज़ा आजाएगा तो यह वीडियो आपको कैसे लगी मेरे को कमेंट कर जरूर बताएंगे और फ्रेंड्स आप सभी को रिकेस्ट है कि मेरे चनल को जरूर सब्सक्राइब करिए थैंक यू